नमस्कार, स्वागत है आपका Newz World India में। मैं हूं आपके साथ भारती सिंह। देश की सबसे मूल्यवान कंपनी Reliance Industries के चेयरमैन Mukesh Ambani अब एशिया के सबसे अमीर शख्स नहीं रहे हैं। चीन के Zhong Shanshan अब उनसे आगे निकल गए हैं। Bloomberg Billionaires Index के मुताबिक सुर्खियों से दूर रहने वाले जोंग की नेटवर्थ इस साल 70.9 अरब डॉलर से बढ़कर 77.8 अरब डॉलर पहुंच गई है। इसके साथ ही वे दुनिया के 11वें सबसे अमीर शख्स बन गए हैं। एशिया की सबसे अमीर लोगों की सूची में अब नोंगफू और वतई जैसी कंपनियों के मालिक चीन के Zhong Shanshan 77.8 अरब डॉलर की संपत्ति के साथ पहले नंबर पर हैं। Mukesh Ambani 76.6 अरब डॉलर की वेल्थ के साथ दूसरे नंबर पर हैं। इस सूची में तीसरे स्थान पर पिंगडोडुओ के कोलिंग हुआन हैं। उनकी कुल संपत्ति 63.1 अरब डॉलर है। टीसेंट के पॉनी मा 56 अरब डॉलर की संपत्ति के साथ चौथे स्थान पर हैं। अलीबाबा और एंट जैसी कंपनियों के सर्वे सर्वा जैक मा 51.2 अरब डॉलर की संपत्ति के साथ पांचवें नंबर पर खिसक गए हैं। सड़सठ साल के जोंग को चीन के बाहर शायद ही कोई जानता है। उन्होंने अप्रैल में वैक्सीन बनाने वाली company Beijing Watai biological pharmacy enterprise को को पब्लिक किया और फिर कुछ महीने बाद बोतल बंद पानी बनाने वाली कंपनी नोंगफू स्प्रिंग को की हांगकांग में जोरदार लिस्टिंग की। लिस्ट होने के बाद से कंपनी का शेयर 155% बढ़ चुका है। इसी तरह वतई का शेयर 2000% से ज्यादा बढ़ चुका है। नोंगफू के शेयरों में तब उछाल आया जब सिटी ग्रुप इंक ने कहा कि कंपनी ने मार्केट में अपने दबदबे को बढ़ाया है और उसके पास पर्याप्त नकदी है। जोंग की दूसरी कंपनी वताई कोविड 19 का वैक्सीन विकसित कर रही है। सरकारी जांच का दायरा बढ़ने से चीन की टेक कंपनियों के शेयर में गिरावट आई, जिसका फायदा जोंग को मिला। जैक मा की संपत्ति अक्टूबर में 61.7 अरब डॉलर थी, जो अब घटकर 51.2 अरब डॉलर रह गई है। Mukesh Ambani के लिए यह बेहतरीन साल रहा। उन्होंने अपनी कंपनी को टेक और ई कॉमर्स कंपनी बनाने के लिए कई सौदे किए। इस साल उनकी संपत्ति 18.3 अरब डॉलर बढ़कर 76.9 अरब डॉलर पहुंच गई। एक समय अंबानी दुनिया के चौथे सबसे अमीर शख्स बन गए थे, लेकिन उसके बाद से कंपनी के शेयरों में एक तरह से ठहराव आ गया। इस वजह से अंबानी दुनिया के टॉप 10 अमीरों की सूची से बाहर हो गए हैं। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। जुड़े रहिए Newz World India के साथ। धन्यवाद।